रेगिलर रिफ्लेक्शन और डिफ्यूज़ रिफ्लेक्शन में थोड़ा सा डिफ्रेंस है लाइक अगर हम दो सर्फेस ले एक हूँ बिल्कुल प्लेन सर्फेस दैट इस एक स्मूथ प्लेन मिरर की तरह और दूसरा सर्फेस होना चाहिए एरेगिलर सर्फेस कुछ इस तरह से तो जब कभी भी एक पैरलल बंच ओफ लाइट रेज एक स्मूथ सर्फेस पे हिट करेंगी तो हमें पता है वो एक स्मूथ सर्फेस है तो सभी light rays एकी direction में reflect होंगी कुछ इस तरह से next अगर यही light rays यही parallel bunch of light rays irregular surface पर hit करेगी like अगर हम पहली ray को देखे तो यह जिस जगह पर hit कर रही है वो plane नहीं है वो एक अलग angle पर है तो यह ray भी एक अलग angle पर जाएगी next ray वो भी plane नहीं है वो एक अलग angle पर है वो भी अलग angle पर जाएगी सेम इसी तरह से बाकी की rays भी अलग-अलग directions में reflect होंगी और अगर सारी incident rays अगर parallel थी लेकिन इसके बाद भी reflected rays parallel नहीं है उसके पीछे reason है कि एक particular ray एक छोटे से surface पर hit कर रही है उस surface का जो angle होगा वो ray उसी angle पर reflect होगी that's why वो rays अलग-अलग angles पर reflect होती हुई हमें एक irregular surface से दिखाई देती है और इस type के reflection को कहा जाता है irregular reflection या फिर diffused reflection irregular reflection irregular surface से होता है और regular reflection regular surface से होता है और we can say smooth surface से होता है regular surface या फिर regular reflection करने वाले objects होते हैं हमारा plane mirror या फिर किसी भी type का mirror and irregular या diffused reflection शो करने वाले objects होते हैं like book copy walls ये सारी चीजें जिसमें आप अपनी images ना देख पाएं